मरने के अगर एक आदमी मर गया है और आपने उसको जिन्दा करते हुए हड़ियां तोड़ दी तो जो हड़ियां तो हम जोड़ देंगे लेकिन जिन्दा आदमी में प्रैक्टेस नहीं करना तो ये मेरी हाथ जो के डिक्वेस्ट है लेकिन मैसेज याद रखना पास करना ये एक मरा हुआ इंसान है इसकी डमी है मैं दिल्ली से लेकर आया हूं सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए उपर तक सबको दिखाई दे रही है इसको मरेवे आदमी को जमीन पे लिटा दो सोफे पे नहीं बिस्तर पे नहीं और उसके बाद में सावित्री आसन की पोजिशन में बैठ जाओ और सावित्री आसन है घुटने के बल खड़ा होना घुटने के बल खड़े होने को सावित्री आसन बोलते हैं इस पोजिशन में आप नहीं कर सकते खड़े होके नहीं कर सक तो सावित्री आसन में आप बैट गए इसके बाद में सावित्री मुद्रा सावित्री मुद्रा का मतलब है दोनों हातों को बिना को नी को मोड़े सीधा कर लिया इस पोजिशन में अगर आप ऐसे करेंगे तो सकसुस्फफल नहीं होगा तो सावित्री मुद्रा, सावित्री स्थान, सावित्री मुद्रा, अब इसके बाद में ये छाती है मेरी, दो निपल के बीच में, बीच का हिस्सा, छाती के बीचों बीच, चेस बोन के बीचों बीच, यहां पे आपने दोनों हातों को सीधा रखे, बिना कोली को मोड़े, इ आहर्क आया ऊपर आया और कुछ ने परना कट ब्रो थी दो करते रहना है 10 दॉपको कर के सांस लेकि अठा जाएया को डॉपकर ना पहुंच जाए सौ में से कम से कम साथ लोग बचेंगे अगर आप में से कोई आदमी उस वकत में होता तो हमजद खान आज जिंदा होता, विनोद महरा जिंदा होता, संजीब कुमार आज जिंदा होता शफी इमांदार आज जिंदा होता, वो क्यों नहीं जिंदा हुए? क्योंकि घर वालों को यह नहीं आता था और इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है जो आप नहीं सीख सकते सिंपल है